स्पाइकी, आपको मिट्टी में नहीं खेलना चाहिए। क्या आप जानते नहीं हैं कि मिट्टी में बहुत से जरसूमे या microorganisms होते हैं जो आपके लिए नुकसानदेह हो सकते हैं?
लेकिन मुझे तो अपने हाथों पर कोई भी microorganisms दिखाई नहीं दे रहे। ये तो सिर्फ मिट्टी है।
आप microscope के बगैर microorganisms को नहीं देख सकते।
ओह, microscope क्या होता है?
microscope या खुर्दबीन एक ऐसा आला होता है जिसके ज़रिए हम उन चीज़ों को देखते हैं जो ज़ाहिरी आंख से दिखाई नहीं देती।
ये तो बहुत मज़े की बात है। क्या हम इसे इस्तेमाल करके मिट्टी में मौजूद microorganisms भी देख सकते हैं?
स्पाइकी, अभी रुकें। microscope इस्तेमाल करने से पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि एक microscope काम कैसे करता है। आइए microscope के मुख्तलिफ हिस्सों को देखते हैं। एक microscope इस्तेमाल करने के लिए हम अपना नमूना यानी स्पेसिमेन मसलन इस सूरत में मिट्टी स्लाइड पर रखते हैं। फिर हम स्लाइड को स्टेज पर चढ़ाते हैं और इसे क्लिप्स के ज़रिए मजबूती से लगा देते हैं। आई पीस जिसके ज़रिए आप अपने स्पेसिमेन को देखते हैं, microscope के ऊपर बॉडी ट्यूब पर मौजूद होता है। आई पीस एक स्पेसिमेन को 10 गुना बड़ा करके दिखा सकता है और ऑब्जेक्टिव लेंसेज इसे मज़ीद 100 गुना बड़ा करके दिखा सकते हैं।
वाओ! यानी जो भी मैं देखूंगा वो अपनी असली कामत से हजार गुना बड़ा दिखाई दे रहा होगा।
जी हाँ, आप आला तकबीर यानी मैग्निफिकेशन का ऑब्जेक्टिव लेंस इस्तेमाल करके स्पेसिमेन को मज़ीद तफसील से देख सकते हैं। पहले हम नोज़ पीस को घुमा के सबसे कम मैग्निफिकेशन का ऑब्जेक्टिव लेंस लेते हैं। लेंस जितना छोटा होता है, उसकी कुव्वत तकबीर यानी मैग्निफिकेशन पावर उतनी ही कम होती है। अगर आपको ज़्यादा कुव्वत वाला लेंस इस्तेमाल करना है तो आपको स्टेज नीचे करना पड़ेगा ताकि लेंस स्लाइड से टकरा ना जाए। इसके बाद आईने या मिरर को घुमाकर लाइट सोर्स को ऐसे रखिए कि रोशनी सीधा स्पेसिमेन पर पड़े। स्टेज में एक सुराख होता है जिसके ज़रिए रोशनी स्पेसिमेन पर मुनक्किस या रिफ्लेक्ट होती है। रोशनी की मिकदार जो स्पेसिमेन तक पहुंचती है, स्टेज के नीचे मौजूद एक घूमने वाली डिस्क के ज़रिए काबू में रखी जाती है।
ये डायाफ्राम है। इसमें मुख्तलिफ़ कामत के सुराख मौजूद होते हैं और इसके ज़रिए रोशनी जो स्पेसिमेन पर पड़ती है, उसकी कोन की कामत या साइज़ और उसकी शिद्दत या इंटेंसिटी को तब्दील किया जा सकता है। आपको इस कोर्स नॉब की मदद से स्टेज को ऊपर और नीचे करके फोकस करने की ज़रूरत भी पड़ सकती है ताकि बनने वाला अक्स धुंधला ना हो बल्कि साफ हो। ध्यान रखिए कि स्टेज ऊपर करते वक्त वो ऑब्जेक्टिव लेंस से टकरा ना जाए। जब कोर्स फोकस हासिल हो जाता है तो हम फाइन नॉब इस्तेमाल करके मज़ीद बेहतर एडजस्टमेंट करते हैं ताकि सबसे साफ अक्स दिखाई दे सके। इसके बाद आती है बेस। बेस निचले हिस्से को कहते हैं जो मेज़ पर पड़ा होता है और सबसे भारी होता है। बेस को बॉडी ट्यूब से आर्म जोड़ता है। अब अपने हाथ से कुछ मिट्टी एक ग्लास स्लाइड पे रखें और इसे microscope के स्टेज पर चढ़ा दें। अब इसे आई पीस में से देखें। आपको क्या नजर आ रहा है?
यहाँ तो अंधेरा है।
अच्छा, ऐसा करें, लाइट सोर्स को सेट करें। अब आपको क्या नजर आ रहा है?
कुछ तो नजर आ रहा है, लेकिन बहुत धुंधला है।
ये धुंधला इसलिए है क्योंकि आपका स्पेसिमेन फोकस में नहीं है। आपको कोर्स नॉब और फाइन नॉब घुमाकर फोकस बेहतर करना होगा। अब बताएं, अब आपको क्या दिखाई दे रहा है?
ओह हाँ, अब मुझे मिट्टी में microorganisms दिखाई दे रहे हैं। वो इतने ज्यादा! ये microscope कितना मुफीद है।
microscope साइंसदानों को छोटी चीज़ों को सफाई और तफसील से देखने में मदद देते हैं। इन्होंने साइंसदानों की सेल ऑर्गेनेल्स को समझने में बहुत मदद की है, जैसे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और इंतहाई छोटी चीज़ें जैसे बैक्टीरिया। अब हुआ है वक्त एक छोटी सी मश्क करने का। microscope को हिलाने या उठाने के लिए आपको इसके कौन से हिस्से को पकड़ना चाहिए? एक microscope को हमेशा इसके आर्म और बेस से पकड़ना चाहिए। आर्म बॉडी ट्यूब को बेस से जोड़ता है। microscope की बेस उसका निचला हिस्सा होता है जो मेज़ पे रखा जाता है और सबसे भारी होता है। ये हिस्से microscope को उठाने के लिए बनाए गए हैं और इसके बाकी हिस्सों के मुकाबले में ज़्यादा मजबूत होते हैं।
चलें, वो सब कुछ दोहराते हैं जो आज हमने सीखा। इस वीडियो में हमने देखा कि microscope एक ऐसा आला होता है जिसके ज़रिए हम उन चीज़ों को देख सकते हैं जो ज़ाहिरी आंख से दिखाई नहीं देती। एक microscope इस्तेमाल करने के लिए हमें अपने स्पेसिमेन को स्टेज पे चढ़ाना होता है और इसे क्लिप्स के ज़रिए मजबूती से लगाना होता है। आई पीसेस स्पेसिमेन को 10 गुना बड़ा, जबकि ऑब्जेक्टिव लेंसेज मज़ीद 100 गुना बड़ा करके दिखा सकते हैं। इसमें मुख्तलिफ मैग्नीफिकेशन पावर्स के तीन ऑब्जेक्टिव लेंसेज मौजूद होते हैं। कोर्स फोकस के ज़रिए हम लेंस का फोकस तब्दील करते हैं। फाइन फोकस के ज़रिए हम मज़ीद साफ अक्स हासिल कर सकते हैं। हम मिरर को सेट करके रोशनी को स्टेज पर मुनक्किस करते हैं। डायाफ्राम के ज़रिए रोशनी की मिकदार कंट्रोल की जाती है जो स्पेसिमेन तक पहुंचती है। microscope की बेस और आर्म इसको पकड़ने और उठाने के लिए होते हैं।